Hello friends, welcome to my channel Z.A garden. Friends, आज एक बहुत छोटी सी वीडियो लेकर आई हूँ। <clears throat> आप सभी के साथ एक बहुत छोटी सी वीडियो शेयर कर रही हूँ। काफ़ी टाइम के बाद मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ फ्रेंड। ये देखिए, ये कुछ प्लांट्स मैं नैनीताल गई थी, वहाँ से लाई थी। ये इंग्लिश आईवी का प्लांट है और दो प्लांट मैं लाई थी स्टीविया के, जो शुगर होती है ना, शुगर पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छी होती है वो स्टीविया। तो स्टीविया स्टीविया के दो प्लांट लाई थी और एक प्लांट लाई थी मैं सक्लेंट का, कोई एक सक्लेंट था वो लाई थी और <clears throat> मैं लाई थी और बेबी सनरोज़ का, वेरीगेटेड वाला बेबी सनरोज़ का एक प्लांट लाई थी। तो सारे प्लांट जो हैं वो रखे रहे, मैं रिपोर्ट नहीं कर पाई क्योंकि गर्मी बहुत थी, इसलिए रिपोर्ट नहीं किया मैं, मैंने उनको। वो सारे प्लांट्स ही मेरे ख़राब हो गए हैं, जिसमें सिर्फ दो प्लांट मेरे बचे हैं। एक ही इंग्लिश आईवी का प्लांट है और एक सक्लेंट है, वो बचा है, वो अभी ठीक है कुछ, उसकी भी लीव्स थोड़ी सूख रही हैं, ख़राब हो रही हैं, लेकिन ये इंग्लिश आईवी का जो प्लांट है ये बिल्कुल अच्छा है और सही तरीके से ग्रो कर रहा है। तो इसको आज मैंने सोचा कि मैं रिपोर्ट कर दूँ। तो ये कब तक इस छोटे से पॉली बैग में रखा रहेगा, ख़राब हो जाएगा। तो फ्रेंड एक देखिए मैंने पॉट लिया है इसके लिए और बहुत अच्छी वेल ड्रेन मैंने सॉइल तैयार की है और इसमें थोड़ी सी नीम खली मिलाई है मैंने। बहुत अच्छी सॉइल तैयार की है मैंने इसके लिए, बहुत भुरभुरी टाइप की। और जिस सॉइल में ये लगा हुआ है इसमें भी काफ़ी कंकर टाइप के हैं, ये पत्थर की, ये पहाड़ों पर की मिट्टी है, पथरीली टाइप की मिट्टी इसमें मिक्स है। देखिए काफ़ी कंकड़ मिले हुए हैं इसमें। इसी टाइप की मिट्टी मैंने तैयार करने की कोशिश की है। थोड़ी कंकर भी है हमारी मिट्टी में, थोड़ी भुरभुरी टाइप की मिट्टी है और सैंडी टाइप की सॉइल है वो, तो जिसमें ये अच्छी तरीके से सर्वाइव कर जाए। तो ये देखिए मैंने इसको जो है पॉली बैग से निकाल लिया है और इसको इस वाले पॉट में मैं ट्रांसफ़र करने वाली हूँ। इसमें, इस पॉट में इसको लगाऊंगी। तो मैंने इसकी जब मिट्टी देखी तो अच्छी मिट्टी है ये, तो मैं सोच रही हूँ इसकी इस पॉट की थोड़ी मिट्टी मैंने हटा दी है और इस मिट्टी के साथ में ही इस प्लांट को मैं लगाऊंगी ताकि ये प्लांट जो है सर्वाइव कर जाए आगे। जो मिट्टी में लगा हुआ था, जिसमें अच्छी तरीके से चल रहा था, उसी मिट्टी में मैं लगा दे रही हूँ। ये देखिए इसकी रूट्स काफ़ी नीचे तक आई हुई हैं, काफ़ी लंबी रूट्स हैं इसकी, और इसे ऐसे करके मैं निकाल रही हूँ ताकि इसकी रूट डिस्टर्ब ना हो, ख़राब ना हो। और इस मिट्टी में ही मैं इसको लगा दूँगी इस तरह से करके। देखिए <clears throat> इसकी जड़ों को मैंने इस मिट्टी में ही ऐसे करके पैक कर दिया है बिल्कुल, और लॉक टाइप का कर दिया है इस मिट्टी में, और इसमें पॉट में मैं रख दूँगी इसी तरह से। तो ये इसका जो है मतलब मिट्टी भी चेंज नहीं होगी, थोड़ी मिट्टी ये होगी, थोड़ी बाहर की मिट्टी में धीरे धीरे करके ये प्लांट जो है एडजस्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड। और ये देखिए इस तरह से मैंने इसको इसमें रिपोर्ट किया है, आप लोग देख सकते हैं। और ये जितनी मिट्टी है सारी मिट्टी मैं इसमें डाल दूँगी। जो इस प्लांट के साथ में जो मिट्टी थी पॉली बैग में, वही मिट्टी मैं इसके अंदर डाल दे रही हूँ, क्योंकि इसमें जो है कंपोस्ट भी है, वो जहाँ से मैं लाई थी उन भैया ने बताया था इसमें जो है मैंने काउ डंग कंपोस्ट यूज़ किया है। तो उस मिट्टी को खाद है इसमें पहले से मिली हुई, इसलिए मैं इस मिट्टी को यूज़ कर रही हूँ। और इस मिट्टी को, ये मेरी जो पहले बनाई हुई मिट्टी थी, मेरे अपनी मिट्टी है, उसको मैं इसके ऊपर से कवर कर दे रही हूँ ताकि वो मिट्टी अंदर दबी रहे और ये प्लांट जो है अच्छी तरीके से सर्वाइव होता रहे। जी, ये देखिए इस तरह से ये प्लांट लग के मेरा रेडी हो गया है फ्रेंड। तो मैं आपको बताने की कोशिश कर रही थी फ्रेंड, जो वहाँ से ठंडे इलाकों से हम लोग प्लांट ले आते हैं, वो प्लांट हमारे यहाँ की गर्मी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं और वो प्लांट जो है ख़राब हो जाते हैं। <clears throat> वो प्लांट बहुत कम चल पाते हैं, बहुत कम यहाँ के एटमॉस्फेयर में वो अपने को एडजस्ट कर पाते हैं। तो काफ़ी दिन मैंने इन प्लांट्स को रखा, ये सोचा कि थोड़ा सा मौसम ठीक हो तो मैं इन प्लांट को रिपोर्ट करूँगी, लेकिन वो सारे प्लांट मेरे ख़राब हो गए, सिर्फ दो प्लांट बचे हैं। एक ही इंग्लिश आईवी है, ये बड़ी लीव्स वाला है, एक छोटी लीव्स वाला भी आता है और एक ये बड़ी लीव्स वाला है। ये वहाँ पर मैंने बहुत देखा है, बहुत पूरी पूरी जो है वाल इससे ढक जाती हैं, इतना अच्छा ही फैल जाता है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको रिपोर्ट कर दिया है फ्रेंड, और ये देखिए आगे चल के सर्वाइव करता है या नहीं करता है, लेकिन उम्मीद है ये प्लांट थोड़ा मुझे सही लग रहा है, थोड़ा मजबूत लग रहा है और अभी तक एक भी लीव इसकी ख़राब नहीं हुई, जैसा ये रखा था वैसा ही है जैसा लाई थी मैं। तो इससे ये लग रहा है कि ये प्लांट सर्वाइव कर जाएगा। और ये देखिए एक सक्लेंट है ये, तो ये पॉट में ही लगा हुआ है, तो इसलिए मैं इसको नहीं छेड़ रही हूँ अभी, और आगे चल के इसको थोड़े इससे बड़े पॉट में रिपोर्ट कर दूँगी। अभी ये ऐसे ही है। ये देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको स्टीविया के प्लांट में लाई थी। ये देखिए स्टीविया के प्लांट इस तरह से सूख गए हैं, पत्तियाँ बिल्कुल मुरझा गई हैं, सूख गई हैं, कुरकुरी टाइप की हो गई हैं, इतनी सूखी हुई हैं। तो ये प्लांट तो दोनों ख़त्म हो गए हैं, दो प्लांट थे। ये देखिए वो प्लांट है और ये दोनों स्टीविया के प्लांट, और काफ़ी ये कास्टली मिले थे। ये इतने इतने छोटे छोटे से प्लांट थे और ये प्लांट जो है वहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड के दिए थे। तो ये मेरे हस्बैंड को अच्छे लगे थे प्लांट, तो वो ले आए थे, क्योंकि ये मेडिसिनल प्लांट था तो इसलिए ये ख़रीद लिया था। लेकिन ये मुझे ये नहीं मालूम था कि ये प्लांट वहाँ पर नहीं चल पाएंगे। हमारे यहाँ के एनवायरनमेंट में इतनी गर्मी में, गर्म मौसम है यहाँ का और वहाँ पर ठंडा मौसम है, तो वहाँ के प्लांट यहाँ चलना बहुत मुश्किल होते हैं। और ऐसी गलती आप लोग कभी ना करें, मैं भी नहीं करूँगी आगे से ऐसी गलती <clears throat> कि किसी पहाड़ी इलाके से कोई प्लांट लेकर आऊँ, वो प्लांट यहाँ पर सर्वाइव नहीं करते हैं फ्रेंड। इंग्लिश आईवी तो ऐसा है, अपने आप ही होता है, ये हो सकता है ये चल जाए, कोशिश तो यही करूँगी ये सर्वाइव कर जाए, क्योंकि एक ही प्लांट ढंग का बचा है और जो दूसरा वाला सक्लेंट है वो भी मुझे उम्मीद नहीं लग रही है कि ये बचेगा प्लांट। तो फ्रेंड आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो अच्छी से, तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends.